आज एक केस सेयर कर रहा हूँ जिसमें ये देखेंगे कि कैसे अमर्जेंसी एंजियोप्लास्टी आपके लिए मैत्वपरण है आपकी जान बचा सकती है एक पेशेंट है जिनको रात को एक बजे चेस्ट पेइन चालू हुआ चेस्ट पेइन के साथ में उनको गबराट हुई पसिना आया बेचेनी हुई और वो अमर्जेंसी में आए अमर्जेंसी में उनका ECG किया गया ECG में कलियर कट पता लग गया कि इनको हार्ट अटेक है वो तूरंत लोडिंग डोज ती गई लोडिंग डोज में 300 मिलिग्राम एस्प्रिन, 300 मिलिग्राम क्लोपिडोग्रिल और 80 मिलिग्राम एटरवा स्टोटिन टेबलेट दी जाती है लोडिंग डोज देने के बाद में उनको ICU में शिप्ट किया गया उनका अमर्जेंसी इंजियोग्राफी प्लान किया गया लेकिन जब तक प्रिपेर कर रहे थे पेसेंट को ICU में ही बार बार वीटी होने लग गया यानि उनकी दड़कन बहुत तेज होने लगी दड़कन उनकी 200-300 के लगबग होने लगी पेशेंट बहुत होने लग गया उनका BP पहले सी कम था इसी कंडिसन में फिर उनको बार बार उनको DC सोक दिया गया बिजली के जटके दिया गया ताकि उनकी जो दड़कन है वापिस नॉर्मल आए फिर तुरंत उनको कैतले में सिफ्ट किया गया कैतले वो जगया जहां पे एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टिक की जाती है जैसे ही उनका एंजियोग्राफी किया उसमें देखा कि 22 सेट की जो दो नसे रहती है वो दोनु ही उनकी 100% ब्लोक हैं और इसी कारण से उनको बार बार वीटी हो रहा था 22 सेट की उनकी दोनु नसे ब्लोक थी एसी कंडिशन में तुरंत उनका एंजियोप्लास्टिक करना बहुत जरूरी था यानि दोनु नसे को जितना जल्दी खोला जाए और हार्ट को ब्लोड सप्लाई चालू किया जाए उतना ही उनको फाइदा होने वाला था इसलिए जल्दी से उनमें दोनों जो ब्लोग नसे थी उनकी वाइरिंग की वाइरिंग करके उनका जो ब्लड फलो था वो चालू किया गया और फिर इस्टेप बाइस्टेप दोनों नसे में स्टंटिंग किया गया और stunting करने के बाद में दोनों नसे एकदम ठीक हो गई, उनका blood flow एकदम अच्छे से चालू हो गया और patient को VT आना भी बंद हो गया पेशेंट को ICU में shift किया, ICU में shift करने के बाद में देखा patient का BPV इंप्रूव वा, patient को symptom में भी relief आ गया दो दिन उनको ICU में रखा, उसके बाद में उनको डिचाथ कर दिया, patient उसके बाद में दुबर दिखाने के लिए आए, एकदम अच्छे थे, healthy थे और उनको कोई symptom नहीं थे यह case आप से इसलिए share किया है, कि जब भी आपको इसे symptom लगें, जैसे भी आपको chest पे नहीं, गबराट है, पसीना है, बेचे नहीं है, तो उनको आप ignore ने करें और तुरंत अपने डाक्टर को दिखाएं, ताकि यह दिया आपका सही time पे diagnosis हो गया, और आपका आचे से पतनी होएगी और आपकी जान बच जाएगी,